बांदा जेल में बंद मुख्तार अंसारी के विधायक बेटे अब्बास अंसारी को चित्रकूट जेल में हर सुविधा मुहैया कराई जा रही थी। मामले का खुलासा होने के बाद चित्रकूट की रगौली जेल चर्चा में आई। जेल चर्चा में आई तो चर्चा में जेल के अधीक्षक भी आ गए। जानिए वे कौन है जेल अधीक्षक अशोक कुमार सागर, जिनकी नाक के नीचे या यूँ कहा जाए कि जिनकी देखरेख में अब्बास अंसारी चित्रकूट जेल के अंदर अपना राजकाज चला रहे थे, उनकी पत्नी वहां आ रही थी, सभी वो कारनामे कर रहे थे जो वो करना चाहते थे। मई 2021 में चित्रकूट जेल में गैंगस्टर अंशु दीक्षित और मुकीम काला के साथ कभी मुख्तार के बेहद करीबी मेराज की गैंगवार में हत्या कर दी गई थी। इस मामले में कार्रवाई करते हुए तत्कालीन जेल अधीक्षक को सस्पेंड कर कासगंज के ए के सागर यानी कि अशोक कुमार सागर को चित्रकूट जेल का नया अधीक्षक बनाकर भेजा गया था। ए के सागर उत्तर प्रदेश कारागार विभाग में अनुभवी जेल अधीक्षक और जेलर रहे हैं। उत्तराखंड राज्य बनने के समय ए के सागर नैनीताल जेल के जेलर थे, जिसके बाद उन्हें बाराबंकी की जेल जेलर बनाया गया। बाराबंकी से उनका तबादला इटावा जेल किया गया। इटावा जेल के बाद बरेली सेंट्रल जेल में वे लंबे समय तक रहे। बरेली सेंट्रल जेल से कासगंज जेल भेजा गया। वहीं पर अशोक कुमार सागर जेल अधीक्षक बने। पता हो कि मई 2021 में जब चित्रकूट जेल में अंशु दीक्षित ने मुकीम काला और मिराज को गोलियों से भून डाला और अंशु दीक्षित को पुलिस ने एनकाउंटर में ढेर कर दिया था, तो सरकार ने मामले में कार्रवाई करते हुए तत्कालीन जेल अधीक्षक को सस्पेंड कर ए के सागर को चित्रकूट का जेल अधीक्षक बनाया। चित्रकूट जेल में डेढ़ साल पहले हुए गैंगवार के बाद से ही बेहद संवेदनशील जेल बन गई और नवंबर महीने में अब्बास अंसारी के जेल में पहुंचने से इस पर अफसरों की भी हर गतिविधि पर नज़र रखी गई। लेकिन अब्बास अंसारी ने चित्रकूट जेल में पहुंचते ही पैसे के दम पर जेल कर्मियों पर अपना रुआब गांठना शुरू कर दिया। बता दें कि 18 नवंबर 2022 को नैनी जेल से अब्बास अंसारी को चित्रकूट जेल लाया गया था। कहाँ तो यहाँ तक माना जा रहा है कि चित्रकूट जेल में लंबे समय से बंद रहे अब्बास अंसारी की आओ भगत के लिए जेल कर्मियों में होड़ मच गई। इसी होड़ के नतीजे चित्रकूट जेल में अब्बास की मनमानी की शुरुआत हुई। सूत्रों की माने तो अब्बास अंसारी चित्रकूट जेल में पहुंचते ही जेल कर्मियों को महंगे गिफ्ट व पैसे पहुंचाने लगे। फिलहाल चित्रकूट जेल में अब्बास अंसारी और उनकी पत्नी की गैर कानूनी ढंग से मुलाकात और फोन से बातचीत के मामले में कार्रवाई कर दी गई है और अशोक कुमार सागर सस्पेंड किए गए।